On the astronomical scale. It is the distance of an object that will show a parallax of one second. ये स्टेटमेंट थोड़ी सी पढ़नी आपके लिए मुश्किल हो सकती है, इसको मैं पहले आपको एक डायग्राम की हेल्प से समझा देता हूँ। ये स्टेटमेंट ये कहती है कि लेट अस सपोज कि अर्थ सन के आसपास ये ऐसे चक्कर लगा रही है, सही हो की बात, और ये जो इसका इलिप्टिकल ट्रैक है इसका एक डायमीटर three into ten to the power eleven metres, ये डायमीटर उसने आपको दे रखा है। इस क्वेश्चन में मैंने उसे नहीं लिखा क्योंकि स्पेस की थोड़ी कमी थी, लेकिन ये उसने डायमीटर हमें उसका ये दे रखा है। अब वो ये कह रहा है कि अगर सन से लेके अर्थ तक एक लाइन ड्रॉ करी जाए, यानी कि एक रेडियस बनाया जाए, तो इस रेडियस के ऊपर अगर कोई दूर एक स्टार है, वो स्टार एक एंगल थीटा सबटेंड करता है जिसकी वैल्यू वन सेकंड है, तो इस स्टार का जो डिस्टेंस होता है, this distance d, this is called one parsec. ये है इस क्वेश्चन का जो रिक्वायरमेंट कि आपको उसने ये फुल डायमीटर दे रखा है, हाफ आप ऐसे कैलकुलेट कर लोगे, ये बी आपके पास ऑलरेडी है, ये वन सेकंड जो है, जो एंगल वो सबटेंड करता है वो उसने आपको दे रखा है। इन दोनों की हेल्प से आपने ये डिस्टेंस डी निकालना है, but this distance d has to be calculated in terms of metres, और जो भी आएगा मीटर्स में उसको हम एक parsec बोलते हैं। और इसके लिए एक एडिशनल नॉलेज मैं आपको थोड़ी सी बता दूं कि ये जो डिस्टेंस होता है between the sun and earth, this is called one astronomical unit. This is also called one, one astronomical unit. और जो एक parsec होता है इसे आप याद रख लेना, this is equal to three point two six light years. ये कभी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आ भी जाता है question. And it is also equal to two zero six triple zero astronomical units. ये दोनों चीज़ें आप एडिशनली याद रख सकते हैं, और जो हम आज इसको कैलकुलेट करेंगे उससे हमें वो मीटर्स के टर्म्स में भी पता चल जाएगा। So let us see how we do it. अब इसको शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि Physics में कोई भी क्वेश्चन करते हैं या कुछ भी लिखते हैं उसमें उसकी अजम्पशंस या फिजिकल कॉन्सेप्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। This carries a lot of meaning and it carries lot many marks also. अगर आप फिजिकल कॉन्सेप्ट अजम्पशंस नहीं लिखते तो इसके कई टीचर मार्क्स काट भी लेते हैं। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या अजम्पशंस होंगी, क्या फिजिकल कॉन्सेप्ट होगा, let us first of all try to list them. पहली तो ये है कि जो थीटा है this is so small, in fact one second होता भी छोटा ही है। This is not an assumption, this is in fact a physical concept that theta is so small, sine theta is approximately equal to theta. ये एडवांस्ड मैथमेटिक्स में थोड़ा आपको कुछ दिनों बाद जैसे मैथमेटिक्स का करेंगे तो आपको उसमें आइडिया लग जाता है।
Sine theta is approximately equal to theta, therefore parallax formula can be applied. ये इतनी लाइन लिखनी ज़रूरी है। हो सकता है जो साइंस के स्टूडेंट्स ना, मैथ्स के स्टूडेंट्स ना हो, उनको ये थोड़ा डिफिकल्ट लगे, लेकिन ये लाइन एक बार लिख दीजिएगा तो ये इससे आप ये जस्टिफिकेशन बना लेते हो कि आप इसमें जो parallax फार्मूला है इस क्वेश्चन में क्यों अप्लाई कर रहे हो। तो parallax फार्मूला होता क्या है कि ये जो b है, b is equal to d into theta. अगर थीटा स्मॉल है और थीटा अगर रेडियंस में दिया हुआ है तो ये जो डिस्टेंस है ये d इंटू थीटा है, और आप समझ ही गए होंगे कि मुझे d चाहिए तो d will be b divided by theta. Okay, इसमें जो सेकंड पॉइंट आपको नोट करना है वो है significant figures in the result. आपको जो उसने डेटा दिया हुआ है वो यही डेटा दिया हुआ है three into ten to the power eleven metres, उसने इसका डायमीटर आपको दे रखा है। अब इस यही फिगर दी हुई है उसने आपको, और ये जो वन सेकेंड वगैरह है ये भी आप देख रहे हैं कि one second although it is an angle, it's no dimensions and all, ये इसमें चाहे ये वाला वन सेकेंड ये ले लीजिए, चाहे आप ये वाला फिगर ले लीजिए, दोनों में सिग्निफिकेंट फिगर्स आपके पास एक ही है, इसमें भी एक ही है। इनफैक्ट इसकी तो हमें बात अभी नहीं करेंगे, तो ये जो डेटा दिया हुआ है आपको, इसका डायमीटर दिया हुआ है, उसके सिग्निफिकेंट फिगर्स एक हैं और इसी डायमीटर का हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो क्योंकि एक सिग्निफिकेंट फिगर है, जो रिजल्ट होगा फाइनल उसमें भी हमें सिग्निफिकेंट फिगर एक ही देनी होगी। तो ये आप इस पार्ट को एक बार समझ लीजिए। तो अब हम आगे क्या करते हैं, ये फॉर्मूला हम इसको सब्सटीट्यूट करके अपना आंसर निकाल लेते हैं। D is equal to B divided by theta, जैसे मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अब सेकंड पार्ट ये आपको याद रखने वाली है कि ये जो एंगल है ये उसने दिया हुआ है सेकंड्स में, ये होना चाहिए प्योर रेडियंस में। जिस तरह कोई आपको डायमेंशन दे दे मिलीमीटर में, लेकिन होनी वो मीटर में चाहिए, तो ये जो मीटर में आपको कन्वर्ट करनी पड़ती है, इसलिए सेकंड्स को आपको रेडियंस में कन्वर्ट कर लेना चाहिए। और इसका जो आपको याद रखना होगा कि one second is equal to four point eight five into ten to the power minus six radians. ये कन्वर्जन आपको याद होनी चाहिए, ये ज़ुबानी याद होनी चाहिए, you should memorise it. तो ये वाला मैं इसको, और ये कहाँ से आई, ये आप NCERT बुक में दूसरा या तीसरा सॉल्व एग्जाम्पल है शायद इस चैप्टर का, उसमें उसने कैलकुलेट करके बताया भी हुआ है। तो इसलिए ये एक्सपेक्टेड ही है कि आपको ये याद होनी चाहिए, बजाय कि आप एग्जाम में बैठ के इसका कैलकुलेशन शुरू कर दो, ये आपको मेमोराइज होनी चाहिए। अब ये जो b कितना है, b will be half of this quantity, तो half of three into ten to the power eleven divided by ये theta four point eight five into ten to the power minus six हो गया। इसका एडजस्टमेंट कैलकुलेशन करके, अप्रॉक्सीमेशन करके ये फिगर आपका three point zero nine two into ten to the power sixteen ये बन जाता है।
तो इसका कुछ आप कैलकुलेशन डिवाइड वगैरह करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा ये फिगर आ जाता है। अब मुझे, क्योंकि मैंने पहले ही बता रखा है कि जो सिग्निफिकेंट फिगर रिजल्ट में कितने होने हैं, वन, तो इसका राउंड ऑफ करना होगा। इसको राउंड ऑफ करके ये आप देखिए three into ten to the power sixteen metres, ये इसका आंसर है। तो इसको मैं साफ साफ लिख दूं एक बार कि एक parsec, अब याद ही रखना पड़ेगा क्योंकि ये कई बार ऑब्जेक्टिव में आ जाता है ये। और उसके बाद हमने इसका जो लाइट ईयर्स के टर्म्स में ये वाला और फिर ये वाला जो था ये हमने इसको किया है astronomical यूनिट्स में। ये चीज़ें आप याद रख लीजिएगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हम करते हैं। Thank you.